अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel cooking with Fasiha Rizwan. आज हम बनाएंगे chicken Manchurian spaghetti जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बिना टाइम वेस्ट किए रेसिपी को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को प्रेस करें ताकि नई वीडियोस आप तक आती रहें। वीडियो अच्छी लगे तो प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा और लाइक शेयर भी कीजिएगा। तो आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले जी 600 ग्राम मैंने ले लिया है चिकन, छोटी बोटी काटी है। अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर एक अदद अंडा, वन टेबलस्पून डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून काली मिर्च का powder, one tablespoon soya sauce, one tablespoon सफ़ेद सिरका, थ्री टेबलस्पून मैं डाल रही हूँ इसके अंदर मैदा और दो टेबलस्पून डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। बस दूसरा चम्मच भी डाल देते हैं। ये चीज़ें डालने के बाद अच्छी तरह से अब हमें इनको मिक्स कर लेना है ताकि जो मसाले, मैदा, कॉर्नफ्लावर हमने इसके अंदर डाला है वो सारी बोटियों पे अच्छी तरह से लग जाए। इसको मैरिनेट नहीं करना हमें। ऑयल मैंने रख दिया था गर्म होने के लिए, दरमियाना सा गर्म हुआ है तो बोटियाँ मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, जितनी आएंगी हम इसके अंदर डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम दरमियानी आंच पे इनको फ्राई कर लेंगे। बोटियाँ पक चुकी हैं, सबको बस हम निकाल लेंगे ऑयल में से और जो बाकी चिकन बचा है उसको भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। अब मैंने एक और पैन ले लिया है, उसके अंदर मैं डाल रही हूँ तकरीबन तीन से चार टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। साथ ही डाल देंगे जी दो टीस्पून लहसुन कुटा हुआ। इसको हमें चंद सेकंड्स के लिए पकाना है, थोड़ा सा सौते करना है। लहसुन सौते करने के बाद अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर एक अदद छोटे साइज़ की स्लाइसेस में कटी हुई प्याज, एक गाजर लेके उसको मैंने लंबा लंबा सा काट लिया था, एक शिमला मिर्च डाल देंगे लंबाई के रुख पे कटी हुई, और एक कप अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर बंद गोभी जिसको मैंने बारीक काट लिया था। दरमियानी आंच पे अब तीन से चार मिनट के लिए हम इनको पकाएंगे ताकि जो सब्जियां हमने डाली हैं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। बस बीच बीच में हिलाते जाएंगे। सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर एक कप केचप, दो टेबलस्पून जाएगा सोया सॉस, दो tablespoon Worcester sauce, white vinegar जाएगा सफ़ेद सिरका वन टेबलस्पून, तीन से चार टेबलस्पून मैं डाल रही हूँ इसके अंदर चिली गार्लिक सॉस। और बस अच्छी तरह से हमें इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अब डाल देंगे जी इसके अंदर नमक हस्बे जायका।
अपने टेस्ट के हिसाब से आप डालिए। डेढ़ टीस्पून डाल रही हूँ उसके अंदर काली मिर्च का पाउडर और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे, ज़रा हिला देंगे। एक कप अब जाएगा इसके अंदर पानी, पानी को भी हिला लेते हैं। और अब डालेंगे स्लरी, जो कि मैंने आधा टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर को तीन चार टेबल स्पून पानी में मिक्स करके डाल दिया है। और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसके अंदर बॉयल आने का वेट करेंगे। बॉयल आ चुका है। अब मैंने जो चिकन फ्राई किया था वो डाल दिया है इसके अंदर और तकरीबन दो तीन मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे ताकि सारी चीज़ें जो अच्छे से पक जाएं। कॉर्नफ्लावर जो हमने शामिल किया वो अच्छे से पक जाए, कच्चा ना रहे। अब जी पकाने के बाद अब मैं डाल रही हूँ 500 ग्राम, मैंने पूरा एक पैकेट लेके noodles का बॉयल कर लिया था, वो डाल दी हैं। अच्छी तरह से हम इनको मिक्स कर लेंगे सारे मसाले के साथ। और अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद खूबसूरती के लिए अब मैं ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया। आपके पास सब्ज़ प्याज हो तो वो डाल सकते हैं, मुझे नहीं मिला था इसलिए नहीं डाला। तो कैसी लगी रेसिपी ट्राई कीजिएगा। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।